आज हम लोग decimal chapter से कुछ questions को solve करने वाले हैं और आज हम लोग question number 16 से solve करेंगे और इससे पहले का जो question है उसका link का description के नीचे मिल जाएगा तो जैले देर ना करते हैं questions को solve किया जाए तो देखे question number 16 जो है basic सा question है इसमें दिया गया 0.43 और 4.3 के ओपर में बार है यह जो question में है यह थोड़ा misprint होगी है 4.3 के ओपर में बार है clear है तो ऐसा question हम लोग part 1 के वीडियो में ही बना चुके है यह तो उसका basic है एकदम तो 4.3 क इसके ओपर में बार है तो पहले 4.3 को लिख लेना है ठीक है और जितना digit के ओपर में बार रहता है divide में हम लोग उतना ही 9 लिखते है तो दो digit है इसके ओपर में बार है तो 2 गो 9 लिख देंगे ठीक है और यह हम लोग का answer हो जाएगा अब आगे question solve करेंगे question number 17 देखिए बहुत ही simple सा question है यह calculation है ठीक है तो इसको multiply करने के लिए सारा multiply दिया गया है ठीक है तो इसको multiply करने के लिए हम लोग सिर्फ digits को multiply करेंगे और जितना digit के बाद point है ठीक है उतना count करके हम लोग point लगा देंगे last में तो पहले multiply कर लेते जिसे यह अपर 2 है 3 है 4 औ 120 तो 120 लिख देते है अब कितना digit के ओपन में point है वो हमको देखना है यहापर देखेंगे digit count करेंगे अब 3 digit के बाद point है यहापर 3 digit यहापर भी 3 3 6 हो गया यहापर 3 9 और 1 10 ठीक है तो 10 digit total हुआ तो हम लोग को इधर से 0 लगा देना है जितना मन उतना 0 लगा दीजेगा पहल 9 10 तो 10 हम लोग count कर लिए यहापर point लगा देना है और point को देखने के लिए हम लोग इधर एक जिरो दे सकते हैं किलिए तो हम लोग कहोगी है 0.000000 मतलब 7 गो 0 है और 120 है यह हम लोग answer हो जाएगा अब option में देखेंगे तो आप लोग देखिएगा तो यहापर 120 देखिने रह है तो लाश्ट बाला 0 यहापर नहीं लिया गया है मतलब ले भी सकते हैं नहीं इधर मतलब कुछ नहीं है इसका मतलब कि इधर infinite तक 0 है इधर 0000 आते जाएगा तो हम लोग answer हो जाएगा 7 गो 0 और 120 जो कि आप लोग का option देखने को मिलेगा option A में देखिएगा 7 गो 0 और 12 है तो यह हम लोग answer हो जाएगा अब आगे question solve करेंगे question number 18 solve करते हैं यह भी एक simple calculation दिया गी है ठीक है तो 0.8 into question mark है तो वहाँ पर हम लोग x लिख देंगे is equal to 0.0004 है इसको solve करेंगे तो x is equal to हम लोग हो जाएगा 0.0004 और यह multiply में है तो इधर आएगा तो divide में चल जाएगा 0.8 divide में चल गया अब point को हटाएंगे तो multiply में 10 हो जाएगा अब point को हटाएंगे तो कितना है एक दो तीन चार गो डिजिट है तो एक देके 4 गो 0 देंगे जया जैसे कि आप पूर्वर्ण के बाद एक दिजिट था point को हटाएं तो एक देके एक हो 0 इसी तरीके सी इसको point को हटाहे हैं तो चार को डिजिट है तो एक देके 4 गो 0 है अब देखिए four cutable में ये two bar में कटेगा और two cutable में ये five बार में कटेगा तो अब हम लोग का हुआ axis equal to 5 by 10,000 यह हम लोग का हो गया अब नीचे में जब 0 रहता है तो divide करना बहुत easy हो जाता है तो अब हम लोग क्या हो गया axis equal to इसे इसको divide करेंगे तो पहले हम लोग को उपर वाला value लिख लेना है और इधर हम लोग 0 बैठा देंगे अब इधर count करेंगे तो 1,2,3,4 पतलब 4 को 0 है तो back side से 4 digits हम लोग count करेंगे और point लगाएंगे तो 1,2,3,4 count करेंगे और यहां point लगा देंगे तो क्या होगी हम लोग का 0.0005 यह हम लोग का answer हो जाएगा ठीक है इसको हम थोड़ा clear करके लिख देते है 0.0005 यही चीज़ हम यहां पर लिख दिये है कि लिए कि यहां पर clear नहीं था और यह हम लोग answer हो जाएगा अब आगे question solve करेंगे question number 19 देखिए इसमें दिया गिया 3.5 into 3.5 ठीक फिर प्लस में 2 into 6.5 into 3.5 और प्लस में 6.5 into 6.5 तो यह एक formula में 2 जाएगा देखिए आप 3.5 और 6.5 आपको ज़्यादा दिखने को मिलेगा ठीक है और यहां पर action में 2 है तो इसको हम लोग A माल लेंगे 3.5 को A कर लेते हैं इंटू B फिर इंटू में 3.5 को हम लोग A माने थें फिर प्लस है तो प्लस 6.5 को हम लोग B माने थें तो B into 2 हो है तो इसलिए दो बार लिख दिया अब A into A का मतलब क्या A square प्लस 2BA इसको हम लोग सजा के अगर लिखेंगे तो 2AB लिख सकते 2AB क्लियर क्योंकि multiply में है फिर प आने थे तो इह मोग माने थे 3.5 को एके जगाप़ लोग 3.5 लिखेंगे और क्लस B के जगाप़ लोग लिखेंगे 6.5 अब दोनों का square कर देंगे इसके लिए आप लोगो दोनों का add करना पड़ेगा तो 3.5 और 6.5 को add करिएगा तो 10 होगा 10 का square कर देंगे 100 आ जाएगा और 3.39 into 3.39 तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 3.39 का square clear और minus है तो minus और ये भी देखे 2.61 into 2.61 तो हम लोग लिख सकते हैं 2.61 का square लिख सकते हैं divide में है 0.78 फिर minus है 7.50 by 3.75 तो इसको हम लोग solve कर लेंगे clear है इसको हम लोग solve कर लेंगे क्योंकि ये easily solve हो जाएगा इस परवला तो देखे 2 digits के बाद point है इसमें भी 2 digits के बाद point है तो point को point हट जाएगा clear अब 375 का table में 2 बार में ये कट जाएगा directly अब हम लोग का बचा किया देखे ये इसको अगर A मानते है इसको B मानते है तो A square minus B square का formula में टूड जाएगा 3.39 और plus में 2.61 फिर एक पार लिखेंगे 3.39 और minus में 2.61 और divide में हम लोग कर देंगे 0.78 और इसमें confusion मतलब confusion में मत रहिएगा कि आगे पीछे किसको लिखे है इसको हम लोग आगे कर सकते थे मतलब minus वाले को आगे कर सकते थे इसको पीछे कर सकते थे तो उससे कोई फर्क न पड़ेगा और minus में यहां पर calculation कि यह तो हम लोग कर 2 आजाता है तो इसको रहन देते हैं अब इसको solve करेंगे तो solve करेंगे इसको करेंगे इस दोनों को add करना पड़ेगा तो add करेंगे अगर इस दोनों को ठीक है 3.39 प्लस 2.61 को तो हम लोग का हो जाएगा 6 फिर bracket के बाहर म और minus में 2, 6 बचा और यहां पर minus में 2 तो 6 से 2 जाएगा तो हो जाएगा 4 और यह हम लोग answer हो जाएगा अब आगे question solve करेंगे question number 21 देखिए simple सा calculation दिया गिया है इसमें दिया गिया है 20 into 0.3 का square तो 0.3 का square जब हम लोग करेंगे तो 0.09 हो जाएगा divide में हो जाएगा 0.18 के लिए अब देखिए point से point हड जाएगा तो कि 2 के बाद point है इसमें भी 2 के बाद point है अब 9 का table में 2 बार में 18 और 2 का table में 10 बार में 20 हो जाएगा तो हम लोग answer क्या होगा 10 हो जाएगा ठीक है अब देखिए बहुतों को तो समझ में नहीं आया हो कि 0.9 क्यों कियें तो देखिए इसको ऐसे ना करके अगर हम लोग चाहें तो दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं देखिए कैसे करेंगे तो उसके लिए हम लोग लिखेंगे अ अब आगे कुशन हमलोग solve करेंगे question number 22 को solve करते हैं इसमें दिया गए 3.6 into 0.48 into 250 है ठीक है उसके बाद divide में है 0.12 into 0.090 into 0.5 तो जैसा question था हो इसे उतार लिए पहले ठीक है अब हम लोग point को हटाएंगे तो देखें इसमें 2 digits के बाद point है और यहाँ पे भी देखेंगे तो इसमें देखेंगे तो एक digit के बाद point है और यहाँ पे देखेंगे तो एक digit के बाद point है तो यह हट गिया यह बजगिया ठीक तो इसको हटाएंगे तो यह को है 1,2,3 है point के बाद 3 को digit है तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग 1 देखेंगे और 3 को 0 देखेंगे अब इसकω solve करेंगे हम लोग ठीक है तो देखेंगे, तो 12 का table में ये 3बार में cut जाएगा 0 से 0 cancel हो जाएगा अब 5 का table में ये 5 बार में cut जाएगा ठीक है और 3 का table में, फिर ये 3 बार में 9 फिर 3 का table में इसको cut जाएगे तो 3 1 जा 3 बन बज गया 30 जा 18 अब 65 जा 80 हो गया अब यह 3 गो 0 है तो यह 3 गो 0 हो गया मतलब 80 हजार यह हम लोग एंसर हो जायागा अब आगे कुश्चन सॉल्व करेंगे कुश्चन नमबर 23 देखे बहुत ही सिंपल सा कुश्चन है तो इसको हम लोग सॉल्व करने के लिए एकदम सिंपल वय में सॉल्व करेंगे 63 के ओपर में बार है ठीक है 0.63 है और 63 के ओपर में बार है तो जिसके ओपर में बार रहेगा वो ही चीज रिपीट करेगा 0.37 है और इसके ओपर में बार है तो यह वाला रिपीट करेगा के लिए अब इसको एड करना है तो एड हम लोग सिंपल वय में करेंगे जैसे बचपन से करते आ रहे हैं तो इसको हम लोग एड कर लेंगे तो 7.03,10 का 0, carry 1 6.03,9 और 1, 10 का 0, carry 1 7.03,10 और 1, 11 का 1, carry 1 हो गया 6.03,9 और 1, 10 का 0, carry 1 तो यहां पर 1 ही हो गया के लिए तो क्या हुआ 1.01 और रिपीट क्या कर रहे है 0101 रिपीट कर रहे है तो इसके ओपर में बार देंगे जो चीज रिपीट करेगा बार बार उसके ओपर में बार दिया जाता है के लिए और यह हम लोग का एंसर हो 1.1 है इसके उपर में बार है तो यह question number 23 के जैसे ही बनेगे एदम simple way में है इतना तो हम expect कर सकते हैं आप लोगो से इस question को आप लोग खुद से solve कर पाईएगा तो आज का वीडियो हम यहीं तक रहने देते हैं actual में problem होगी या line का तो इस question को आप लोग खुद से try करिएगा clear है और मिलते हैं next video में next class में thanks for watching